दोस्तों, वंदे मातरम। प्रत्येक वर्ष लगभग इसी समय सूर्य देव जी आर्द्रा नक्षत्र में ट्रांजिट करते हैं। ये वो समय होता है जब सूर्य देव जी मिथुन राशि में होते हैं और 6 डिग्री 40 मिनट पर पहुंचते हैं। सो उस समय आर्द्रा नक्षत्र की शुरुआत होती है। आर्द्रा नक्षत्र से विचार किया जाता है बारिशों के बारे में, क्योंकि ये नक्षत्र बारिशों के बारे में बहुत कुछ कहता है। और इस वर्ष ये जो ट्रांजिट हुई है, बारहवीं तिथि एवं मंगलवार, बृहत संहिता में ऐसा लिखा गया है कि जब ये तिथि होती है और मंगलवार को जब सूर्यदेव जी आर्द्रा नक्षत्र में ट्रांजिट करते हैं तो उस वर्ष सरकारों द्वारा जनता को बहुत बड़े-बड़े लाभ, योजनाओं के कुछ बेनिफिट, स्कीम्स या कोई ना कोई गिफ्ट्स दिए जाते हैं। तो अभी ये देखते हैं कि भारतीय सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट इस समय जनता को किस तरह से बेनिफिट देगी। एंड इसके साथ साथ बहुत सारी कुछ अलर्ट्स भी हैं सरकार के लिए इस वीडियो के द्वारा, क्योंकि कुछ दोस्तों ऐसा हो रहा है कि अब आप देखते जाइएगा, जो ज्योतिष के स्टूडेंट भी हैं वो भी समझेंगे कि जल तत्व बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो गए हैं और ऐसी स्थिति बनी थी सन 2004 की बात है शायद, 25 जुलाई 2004। अगर आप लोगों को याद हो, मुंबई में बहुत तेज़ बारिशें हुई थी और मुंबई का हर एक सिस्टम ठप पड़ गया था उन दिनों में। और ऐसी जो स्थिति है ये पूरे भारत में एवं विश्व में कुछ ऐसे स्थानों में जो पश्चिम दिशाएं हैं, जैसे कि इस कुंडली को देखिए, जब सूर्य देव जी आर्द्रा नक्षत्र में जब इन्होंने ट्रांजिट किया तो ये मिथुन राशि है, मिथुन राशि है पश्चिम दिशा की। एवं चंद्र लग्न से भी अगर हम देखते हैं तो चंद्रमा तुला राशि में है, तुला राशि भी पश्चिम की है। और पंचम में चले जाना, पांचवें घर से प्रोस्पेरिटी भी देखी जाती है। तो इट इज़ ए इंडिकेशन कि भारत के पश्चिम राज्यों में बारिशों की, मतलब लगातार इस तरह की बारिशें जो आज तक प्रेडिक्ट ही नहीं की गई हों, और ऐसी बारिश लास्ट ऑलमोस्ट 200 वर्ष पहले कहीं देखी गई हो। तो इस तरह के आगे हम और भी बताऊंगा मैं आप लोगों को। देखिए, इसके साथ साथ क्या हो रहा है कि मुसीबतें लगातार बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि जब ये सूर्यदेव जी आर्द्रा नक्षत्र में आ रहे हैं, उससे जस्ट एक दिन बाद 23 जून 2021 को बुध भी तीन बजकर तीस मिनट सुबह के समय, उस समय बुध देव जी होंगे रोहिणी नक्षत्र, चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा मीन्स जल थल, पानी। बुध देव जी का जब भी कोई ट्रांजिट होता है, वक्री, मार्गी या राशि परिवर्तन, तो ये तूफान लेके आते हैं या बारिशें, जल एटसेट्रा, तो कुछ ना कुछ मीन्स ये वातावरण का घोतक है। बुध से, मरकरी से हमेशा ही वातावरण के बारे में विचार किया जाता है। तो एक, एक तरफ सूर्यदेव जी बहुत बड़ी-बड़ी बारिशें दे रहे हैं और वहाँ पर बुध का भी मार्गी होना एवं 20 जून को गुरु का भी राशि परिवर्तन, सॉरी बुध का वक्री होना, सॉरी गुरु का 20 जून को वक्री होना। तो इसके ऊपर मैं अलग से आप लोगों को वीडियो दूंगा कि गुरु वक्री विश्व में क्या-क्या लेकर आएंगे, लेकिन उसका मैं यहाँ पर आप लोगों को समरी नहीं दे रहा हूँ। ये सिर्फ आर्द्रा नक्षत्र एवं मरकरी के ऊपर। तो देखिए दोस्तों, अभी शनि देव जी को देखिए, यहाँ पे शनि देव जी अष्टम में बैठे हुए हैं पृथ्वी राशि में, एवं शनि देव जी श्रवण नक्षत्र चंद्रमा के ही नक्षत्र में पृथ्वी राशि में भी बैठे हैं और चंद्रमा के नक्षत्र में भी बैठे हैं। और शनि देव जी की तीसरी दृष्टि मीन राशि पर। मीन राशि कौन सी है? जल की राशि। मीन्स अब देखिए जल तत्व किस तरह से एक्टिवेट हो रहे हैं, जल राशियां। शनि की सप्तम दृष्टि मंगल के ऊपर, एक तो मंगल देव जी के साथ समसप्तक योग बन गया और शनि की चंद्र राशि के ऊपर एक दृष्टि सातवीं, तो फिर से जल राशियों का एक्टिवेट होना और यहाँ पर मंगल पुष्य नक्षत्र शनि देव जी के ही नक्षत्र में बैठे हुए हैं, तो मंगल का और भी ज़्यादा एक्टिवेट हो जाना। और मंगल हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि 2021 में राजा भी मंगल हैं और वजीर भी मंगल हैं, और इस समय 5:38 को जिन राज्यों में ये जो समय स्टार्ट होगा 22 जून को, जिन राज्यों में पाँच बजकर अठतीस मिनट सुबह इससे पहले सूर्योदय होगा, वहाँ पर मेघेश होंगे चंद्रमा, तो इन राज्यों में तबाही कम होगी, बारिशें थोड़ी सी कम होंगी। और जहाँ पर सूर्योदय जितना जल्दी होगा वहाँ पर बारिशों की कमी भी देखी जाएगी। और जिन राज्यों में 5:38 के बाद सूर्योदय होगा वहाँ पर मेघेश माना जाएगा मंगल देव जी को, और मंगल देव जी एक्सट्रीम बारिश देंगे। और ये लगातार 22 जुलाई से, सॉरी 22 जून से 10 जुलाई तक लगातार बारिशें, बारिशें रुकने का नाम नहीं लेंगी।
और क्या प्रभाव होगा वो तो आगे हम और भी डिस्कस करेंगे अभी कैलकुलेशन करके। देखिए सूर्य देव जी को देखिए, लगन में बैठे हैं बुध की राशि में। बुध यहाँ पर एक तो सूर्य जी देव जी वायु राशि में बैठे हुए हैं क्योंकि मिथुन राशि वायु राशि है, और साथ में शुक्र, चंद्र, शुक्र मीन्स जल के घोतक, एवं लग्नेश का बुध का ट्वेल्थ हाउस में चले जाना, बुध का राहु के साथ बैठना। राहु इस समय खुद रोहिणी नक्षत्र में हैं और बुध देव भी यहाँ पर रोहिणी नक्षत्र में ही इस समय विराजमान है। तो राहु का भी चंद्रमा के रोहिणी नक्षत्र में होना, बुध यहाँ पर रेट्रोग्रेड एंड कंबस्ट भी होंगे वहाँ पर, और रोहिणी नक्षत्र मतलब दोनों ही जल राशियों में बैठे हुए हैं और जल तत्वों में, जल नक्षत्रों में बैठे हैं, और साथ में शुक्र के वृष राशि जो कि ये भी जल तत्व के बारे में इंडिकेट करती है। तो कहीं ना कहीं हर एक एंगल से जैसे भी हम देखें तो कहीं ना कहीं जल राशियाँ और कुछ वायु राशियाँ और बहुत कम पृथ्वी राशियाँ एक्टिवेटेड हैं। तो ये क्या इंडिकेट करता है? शनि मंगल समसप्तक योग, दिस इज़ ए इंडिकेशन कि जिन राज्यों में 538 के बाद सूर्य उदय होगा उन राज्यों में ऐसी बारिशें होंगी जो आज तक नहीं देखी गई होंगी। यहाँ पर एनवायरमेंटलिस्ट भी फेल हो जाएंगे। तो ये वीडियो देने का मतलब ये भी है, मैं एक सरकार या जितने भी वातावरण से जो लोग संबंध रखते हैं, जो बारिशों के बारे में प्रेडिक्ट करते हैं, उनके लिए भी ये वीडियो है कि आप लोग अगर astrology में, अगर मेदिनी में अगर आप ध्यान देते हैं तो इस बार आप लोगों को बहुत ज़्यादा तैयारी करनी पड़ेगी और ऐसे राज्यों में इस इस वर्ष बहुत बड़े पैमाने पर ओलावृष्टि भी होगी। जो छोटे-छोटे ओले पड़ते हैं आप लोगों ने देखा होगा, और बहुत बड़े पैमाने पर भूस्खलन और बारिश कम समय में बहुत ज़्यादा सेंटीमीटर बारिश होगी। जल थल मीन्स कि कुछ ऐसे भी आप लोगों को न्यूज़ सुनने में आएगी कि दो मंजिला इमारतें पानी में धंस गई, मतलब उनके नीचे वो पानी के अंदर चली गई। तो दोस्तों इस तरह के बारिश के इंडिकेशन दिखाई देते हैं जब मंगल शनि का समसप्तक और चंद्र वहाँ पे जल राशियाँ एक्टिवेट हो जाती हैं। यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे तो मंगल जो कि नीच बैठे हैं कर्क राशि में, मंगल की चंद्रमा के ऊपर भी चौथी दृष्टि बनी हुई है एवं मंगल की जो दृष्टि है वो गुरु के ऊपर भी, कुंभ राशि के ऊपर भी दृष्टि बनी हुई है। तो दिस इज़ ए इंडिकेशन कि वायु राशि एक बहुत ही डिफरेंट तरह का चार्ट है कि जिस तरह से भी हम कैलकुलेट कर रहे हैं वायु राशि एवं जल राशियां एक्टिवेट हो रही हैं। नवांश कुंडली में यहाँ पर पृथ्वी नवांश कुंडली में धनु लगन मतलब अग्नि राशि का एक्टिवेट होना जो कि बहुत कम है। सो ये इंडिकेट करता है कि कुछ ऐसा भी होगा इस बार कि बहुत ज़्यादा ट्रांसफार्मर्स में आग लगेगी, बिजली गुल हो जाएगी और बहुत सारे राज्यों में ये लगातार परेशानी बढ़ेगी और सबसे ज़्यादा परेशानी देखने में आएगी मुंबई में, महाराष्ट्र में स्पेशली। इट्स ए इंडिकेशन कि 2004 25 जुलाई में जो हुआ था इस तरह के इंडिकेशन यहाँ पर दिखाई देते हैं। एवं महाराष्ट्र में जो कि जल थल होगा, बारिश से इलेक्ट्रिसिटी फेलियर एवं इंटरनेट फेलियर तो डेफिनेटली उसके बाद होता है, कम्युनिकेशन फेलियर तो ऑटोमेटिकली हो जाता है जब भी मुंबई ठप होती है, जो देखा गया है। साथ साथ में गुजरात, राजस्थान एवं पंजाब के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स जो कि सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे एवं इसके साथ साथ बाकी भी भारत के कुछ राज्य दक्षिण के एवं साथ में पहाड़ी एरियाज़, इनमें बहुत ज़्यादा भूस्खलन होगा और एक ऐसे इंडिकेशन होंगे, बिकॉज मैंने कुछ केस स्टडी भी की थी पुरानी, जिसमें कुछ ऐसा होगा, आप लोग देखेंगे कि जैसे मान लीजिए सड़क का किनारा है और सड़क के ऊपर पहाड़ी है और सड़क के नीचे घर हैं, तो ऊपर के जो घर हैं पहाड़ियों के वो रोड के रोड को क्रॉस करके उसके नीचे चले जाएंगे। मीन्स कुछ ऐसे भी आप लोगों को किससे सुनने में आएंगे आने वाले समय में कि लिटिगेशन में मामले जाएंगे, कोर्ट केसेस होंगे किस तरह से कि उनकी भूमि घर के साथ ही बदल गई है। दोस्तों ये होगा बिकॉज मैंने पुराना भी एक ऐसा केस स्टडी किया था 1974 का, जो इस समय ऐसे कुछ प्रभाव दिखाई देते हैं प्लैनेट्स में। इसका साथ साथ आसमानी बिजलियां एवं भूकंप के इंडिकेशन भी दिखाई देते हैं एवं बिल्डिंगों बिल्डिंग्स का जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स हैं, ऐसी बिल्डिंगों का गिरना जिसमें कि राज्य सरकारों को बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। अब आ जाती है बात फसलों के ऊपर कि फसलों का क्या होगा और क्या जनमाल जन धन जन मानस को भी क्या नुकसान होगा या हानि होगी। दोस्तों ये जो वर्ष है इसमें फसलों की तबाही देखी जाएगी, क्योंकि ये जो 22 जून से 10 जुलाई तक का जो योग है, जो लगातार बारिशें होंगी, इसमें फसलों को बहुत बड़ा नुकसान होगा और फसलें कम होंगी, पैदावार इस बार कम होगी और कुछ राज्यों में पैदावार बिल्कुल भी नहीं होगी क्योंकि वहाँ पर बारिशें नाम मात्र होंगी, तो कमोडिटीज़ बढ़ेंगी, राशन अनाज बहुत ज़्यादा महंगे हो जाएंगे। और अगेन ये जो बारिशों के बारे में मैंने बताया, भूस्खलन जो होगा पहाड़ी इलाकों में, ये इंडिकेट करता है कि वहाँ पर जन धन की भी हानि होने के संकेत दिखाई देते हैं। सो दोस्तों, ये मेरी एनालिसिस है जो 1974 एंड सन 2004 इनके ऊपर कुछ एनालिसिस किए गए हैं, जो ये भी इंडिकेट करते हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर आसमानी बिजलियां भी गिरेंगी और कुछ एक एरिया में तेजाब वाली बारिश भी होगी एवं जन हानि होने के संकेत बनते हैं। कई लोग ये कहते हैं कि जब हम ऐसे वीडियोस देते हैं तो तो ये एक पैसिमिस्टिक वीडियोस होते हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं है, ये एक इंडिकेशन होता है कि अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं कि अगर आपकी बिल्डिंगों को कोई खतरा है या भूस्खलन होने का खतरा है आप जिन पहाड़ों में रहते हैं, तो आप इसका पहले ही कोई ना कोई समाधान निकाल लें ताकि आपको आने वाले समय में आप उस समस्या से आप पहले ही आप उन परेशानियों से अपने आप को बचा लें। दोस्तों, इसके बाद मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि ये सूर्य आर्द्रा नक्षत्र का पूरे विश्व में एक नए तरह का रोग लेके आएगा और मैं I am a medical astrologer और मैंने इसके ऊपर डिटेल में गणना की है। इसके, इसका वीडियो मैं इस वीडियो के बाद आप लोगों को दूंगा। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। धन्यवाद। भारत माता की जय।